Hello dear friend, Technical Science Info में आपका स्वागत है। हम अगला वीडियो अपना लेकर आए हैं वीवीआई क्वेश्चन पर। productionTechnology, productionTechnology का ये बुक का क्वेश्चन है जो कि 10 नंबर में आता है। ये आज हम देखेंगे अपना क्वेश्चन क्या है। आइए हम देखते हैं। पहले आप इस वीडियो को देखने से पहले अपने कॉपी, नोट्स कॉपी लेकर बैठिए पास में, कि आप वीडियो को स्पोज करके बीच में रोककर आप इसे नोट करते रहें। ठीक है, आइए हम लोग देखते हैं। हम लोग का क्वेश्चन है define planers and shaper, right. Planer और शेपर एंड प्लेनर के बीच अंतर स्पष्ट करना है, राइट। सिंपल भाषा में बोला जाए तो सेम शेपर और प्लेनर के बीच अंतर स्पष्ट करना है, दोनों में तुलना करना है कि दोनों में डिफरेंस होता क्या है। ठीक है, आइए हम लोग देखते हैं इसमें डिफरेंस क्या होता है। पहले तो डिफिनेशन हम जानेंगे कि शेपर आखिर होता क्या है, राइट, तभी तो जानेंगे कि भाई ये दोनों में अंतर क्या होता है। आइए हम लोग देखते हैं शेपर होता क्या है। शेपिंग मशीन एक ऐसा मशीन है जो सतहों को वांछित आकार देने के लिए डिजाइन की गई है, जो क्षैतिज ऊर्ध्वाधर, ठीक है, ऊर्ध्वाधर सपाट में रहता है। ठीक है, और ये ऊर्ध्वाधर और सपाट के हो सकता है, एक आकार देने वाला है, जो कि ये सिंपल भाषा में बोला जाए तो एक ऐसा मशीन है जो कि क्षैतिज एंड क्षैतिज एंड ऊर्ध्वाधर आकार देता है, उसी को हम शेपिंग कहते हैं। ठीक है, ये आपके स्क्रीन पर देख रहा है, आप डिफिनेशन बहुत अच्छे से लिखिएगा। ठीक है, मैं तो समझा रहा हूँ, आपको समझना चाहिए और समझने का तरीका मैं बता रहा हूँ, इसलिए मैं नोट में लाया हूँ। शॉर्टकट समझने का विधि क्या है इस मशीन को, शेपिंग मशीन को शॉर्टकट समझने का क्या विधि है कि कोई व्यक्ति या वस्तु को आकार देती है। ठीक है, कोई व्यक्ति है या वस्तु है उसे आकार देने में ये सक्षम होती है शेपिंग मशीन, राइट। आगे हम लोग देखते हैं प्लेनर मशीन क्या होता है। पहले तो शेपिंग मशीन में आप देख लीजिए डिजाइन, ड्राइंग आखिर होता कैसा है। ठीक है, ये रहा ड्राइंग। देखिए मेन पार्ट क्या होता है, जो शेपिंग होती है, शेपिंग में मेन पार्ट मशीन में क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि बेस, जो बेस होता है इसका, ठीक है, जो इसका बेस होता है, देखिए ये बेस है, ये जो बेस होता है ये बहुत महत्वपूर्ण काम आता है। आ, शेपिंग के मर्म प्रमुख भाग जो होते हैं, ठीक है, शेपिंग जो ये मशीन है इसका प्रमुख जो भाग होते हैं, इसका भाग पांच भाग होते हैं। ठीक है, मेन भाग जो होता है पांच भाग होते हैं।
पांच भाग होते हैं। आइए हम लोग देखते हैं कि पांच भाग कौन-कौन होता है। आप नोट करिए कॉपी में। Number one base, number one base होता है। दूसरा आता है टेबल, जो टेबल है वो टेबल होता है, ठीक है। तीसरा आता है हम लोग का कोलर्स रोल, क्रैंस रेल, ठीक है। क्रैंस रेल, ये जो क्रैंस है ये हम लोग का आता है, ये वाला, एक मिनट, ये वाला जो होता है ये मेन होता है हम लोग का पार्ट। और रैम जो होता है, रैम वो हम लोग का पार्ट होता है मेन हम लोग का रैम, रैम जो होता है, इसमें रैम ने दिखाया नहीं है, बट रैम जो होता है, जो सॉफ्टवेयर अपलोड किए होते हैं इसमें, मतलब मेन पार्ट जो होता है उसे रैम बोलते हैं, ठीक है। और टूल हेड, जो टूल हेड होता है, टूल हेड ये वाला, ये मेन हम लोग का टूल हेड होता है, ठीक है। ये वाला टूल हेड होता है, ठीक है। मेन आपने लिख लिया होगा, मैं फिर से रिवाइज करता हूँ कि शेपिंग मशीन का मेन भाग होता है base, table, cranks rail, ram, tool head, ठीक है। आपने उम्मीद करते हैं आपने नोट कर लिया होगा। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं प्ले, planer की तरफ। planer आखिर मशीन क्या होता है? planer मशीन, planer मशीन क्या होता है, इसका डिफिनेशन हम लोग देखेंगे कि planer मशीन, planer भी Shaper के जैसा ही फ्लैट सतह बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और इसमें भी सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का प्रयोग किया जाता है। सिंगल मतलब कि जो कटिंग की गई सिंगल पटरा वगैरह होता है उसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और शेपिंग की तुलना में planer बहुत बड़ा होता है, ठीक है। शेपिंग की तुलना में ये बहुत बड़ा होता है planer. जो planer होता है, बड़ा बड़ा मशीन जो होती है वो मतलब बहुत बड़ा होता है, ठीक है, Shaper के अलावा। देखिए आपको हमें एग्जांपल के तौर पे ये ड्राइंग लाया हूँ, जो कि आपने कहेगा कि, कि आपने बोला कि Shaper के अलावा planer जो बड़ा मशीन होता है, लेकिन मैंने आपको ये पीडीएफ में आ सके और समझाने के लिए मैंने लाया हूँ कि जो planer होता है वो पटरा को ये चिकन करने के लिए मतलब होता है, ठीक है। ये ऐसा ही मशीन होता है, बड़ा मशीन होता है। आप इसको वीडियो में बने रहिए, मैं नीचे आपको मैं ड्राइंग के मदद से इस मशीन को, जो ये मशीन है उसको मैं बड़ा दिखाऊंगा, बड़ा मशीन होता कैसा है, जो कि मैंने बड़ा बोला है, ठीक है। आप वीडियो में बने रहिए, मैं आपको नीचे दिखाऊंगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ कि आप इस चैनल पर न्यू स्टूडेंट होंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। आपके लाइक से हम लोग को मोटिवेशनल मिलता है कि ये वीडियो मैंने कैसा हेल्पफुल लगा है, नहीं लगा, ठीक है। अपने फ्रेंडों के पास शेयर करिए, क्योंकि शेयर करेंगे तभी आपको आपको अच्छी ज्ञान मिलेगी। क्यों आपने बोला कि अच्छी ज्ञान मैंने क्यों बोला, क्योंकि आपके फ्रेंड के पास ये वीडियो जाएगा और आपके पास ये वीडियो रहेगा, तो आपने वॉच किया होगा और आपके फ्रेंड वॉच करेंगे, तो इसमें दोनों में डिफरेंस ये रहेगा कि आप जब बोलोगे कि हाँ यार मैंने तो planer और Shaper में डिफरेंस जाना और तुमने को भी मैंने वीडियो शेयर किया था, तुमने क्या स्टडी किया है, अब दोनों में डिस्कस होगी तो क्या होगा कि वो क्वेश्चन मजबूत हो जाएगी, ठीक है। और आपको ये लास्ट में वीडियो पूरा वॉच होने के बाद में आपको कमेंट करना है प्यारा सा, ठीक है, प्यारा सा कमेंट करना है। अगले वीडियो में आपका मैं नाम ज़रूर अवश्य लूँगा कि आपने कमेंट किया है, आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं planer तथा Shaper में निम्नलिखित प्रकार के अंतर देखेंगे, ठीक है। ये दोनों में तुलना क्या होता है, ठीक है, planer एंड Shaper में क्या निम्नलिखित अंतर होती है। आइए हम लोग देखते हैं कि planer में होता क्या है। Planer, planer आकार में बड़ा होता है, ठीक है, आकार में जो होता है planer, देखिए ये बोल रहा है कि आकार में, आकार बोले तो आकार जो होती है वो चौड़ाई पूरा भारी मशीन होता है, राइट, इसलिए आकार होता है। और शेपिंग जो होती है इसके आकार के अपेक्षा, ठीक है, ये जो बोल रहा है अपेक्षा, इसके अपेक्षा में ये छोटा होती है, ठीक है। Shaper मशीन यह आकार में अपेक्षाकृत छोटा होती है, planer के अपेक्षा ये छोटा होती है। दूसरा पॉइंट का क्या आता है, फ्रेंड जैसे मैंने टॉपिक बाय टॉपिक डाल कर लिखा है, आपको भी एग्जामिनर में ऐसे ही लिखना है कि एग्जामिनर आपको मार्क्स पूरा दे, ठीक है। आइए देखते हैं कि planer फिर से क्या होता है। इसका प्रयोग बड़े आकार के वर्कपीस के मशीन के लिए किया जाता है। जो planer होता है वो सबसे बड़े आकार के लिए किया जाता है, जो कि क्षैतिज एंड ऊर्ध्वाधर के आकार को देता है, ठीक है। और शेपिंग क्या होता है, शेपिंग इसका प्रयोग अपेक्षाकृत छोटा होता है और आकार के वर्कपीस के लिए किया जाता है और मशीनिंग के लिए किया जाता है, जो मशीनिंग क्रिया होती है उसके लिए की जाती है, ठीक है। ये बोल रहा है planer, planer इसमें टूल क्रैंस रेल पर तथा कॉलम पर स्थित होता है, जबकि वर्कपीस बीट के साथ 50 डिग्री गति करता है, ठीक है। कहने का मतलब इसका ये है कि जो हम लोग का टूल क्रैंस रेल होता है उसके कॉलम पर स्थित होता है। जो हम लोग का कॉलम होता है, मैं आपको नीचे ड्राइंग में मैं बताऊंगा कॉलम क्या होता है, तो स्थित होता है, जबकि वर्कपीस बीट के साथ 50 ग्रह गति कर, जो हम लोग का बीट लगा होता है उसके तेजी के साथ गति करता है, ठीक है। शेपिंग क्या होता है, इसमें वर्कपीस बीट पर स्थित होता है तथा टूल रैम के साथ 50 ग्रह गति करता है। उसमें तो बीट गति करता था, पर इसमें वर्कपीस बीट पर स्थित होता है, जो बीट होता है हम लोग का उस पर स्थित होता है तथा टूल रैम के साथ गति करता है, ठीक है। अगला क्या है, planer चौथा, इसमें टूल की संख्या 4 या उससे अधिक हो सकती है। जो टूल होती है हम लोग की उससे 4 से अधिक कर सकते हैं। आप बोलेंगे कैसे कर सकते हैं, तो क्या होता है, आपने देखा होगा जो मशीन आप लॉजिक लगाएं, जो मशीन ऊर्ध्वाधर क्षैतिज जो आकार देती है, ठीक है, आकार देती है, उसमें तो चार से क्या उससे अधिक की जा सकती है। जैसे कि ये ये मशीन है, ये चलता जा रहा है, पूरी हमने प्रोडक्ट को रखा हुआ है, ये आकार देते हुए आगे निकलती जा रही है, तो आप चार से भी अधिक लाइन बाई लाइन उसे करते जाएंगे, ठीक है। और शेपिंग में क्या होता है कि इसमें एक समय में एक ही दल लगाया जा सकता है, ठीक है। इसमें कैसा क्या होता है कि आपको मैंने ड्राइंग में दिखाया था कि जो planer मशीन होती है, ठीक है, शेपिंग मशीन जो होती है, जो कि मतलब चिकन करती है, जो कि आमतौर पर भाषा में बोला जाए जो पटरा होता है हम लोग को, जो जिस पे तखत बनता है पलंग वगैरह, उसको चिकन करने के लिए बनता है, ठीक है, चिकन करने के लिए बनता है। तो चिकन करने के लिए बनता है तो उसमें जो मशीन होती है, तो मान लो कि इसने मैंने जॉब को लगाया, तो ये जॉब चिकन होने के बाद, इसको पूरा होने के बाद इसको रखेंगे, यहाँ पर रखने के बाद फिर दूसरा मैंने जॉब लगाएंगे तब तो वो काम होगा, ठीक है। और planer में क्या होता है कि उससे लगाते जाते हैं, वो मतलब आकार में ढलते हुए निकलता जाता है, ठीक है। ये होता है planer और शेपिंग में अंतर, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं planer. इसमें इसमें एक समय पर एक से अधिक सतह पर मिलिंग संभव होती है, ठीक है। इसमें फिर कह रहा है कि इसमें एक समय पर, मैंने आपको पहले भी समझाया था, अभी भी मैं समझा रहा हूँ कि इसमें एक समय पर मतलब एक ही टाइम में वो जॉब जाता रहेगा, वो होता होता अधिक से अधिक निकलता जाएगा, ठीक है। उसमें क्या होगा कि उस मशीन से हम लोग का वर्क ज़्यादा होगा, वर्क पीस ज़्यादा निकलेगी, समय का भी बचत होगा, ठीक है। और इसमें क्या होता है शेपिंग में कि इसमें टाइम में इसमें एक समय पर एक ही सतह पर मशीनिंग संभव होती है, ठीक है। एक ही समय पे मैंने बताया भी था कि एक ये पटरा ले लो आप, और इसको पूरा कार्य होने में, ये पूरा कार्य होने में तभी तो आप इसे हटाओगे तो फिर दूसरा जॉब लगाओगे, यही कह रहा है ये, ठीक है। फिर planer क्या होता है, छठवां पॉइंट, यह अधिक स्थान घेरता है, ठीक है। जो planer होता है वो अधिक स्थान घेरता है। देखिए उसका आकार भी बड़ा है तो वह स्थान तो घेरेगा ही घेरेगा। वो मशीन है, ठीक है, ये मशीन है और इस मशीन में चार से अधिक वर्क पीस काम होते हुए, आकार होते हुए निकलते जा रहे हैं, तो साफ जाहिर है कि यह अधिक स्थान घेरेगा, ठीक है। शेपिंग क्या होता है, यह कम स्थान घेरता है, ठीक है। वो कम स्थान घेरेगा, पतला मशीन रहेगी, उस पर पटरा जाता रहेगा, उसको काम करने के बाद में रखोगे तो उसको कम स्थान घेरता है, ठीक है। हम लोग का सातवां पॉइंट आता है planer. इस पर क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर दोनों मशीन संभव है। जैसे मैंने ऊपर बताया वैसे ही इसमें यही है, इस पर क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर दोनों मशीन संभव है। ओके, अब आता है शेपिंग।
इस पर केवल क्षैतिज मशीन संभव होती है। देखिए क्षैतिज मशीन संभव कैसे होती है मैं आपको बताता हूँ कि जैसे मैंने ये पटरा ले लिया तो इस पटरा को इस फर्श पर मतलब फ्रंट व्यू पे, ये जो फ्रंट व्यू है, फ्रंट व्यू को चिकन करना है मतलब प्लेन करना है, तो आप बताओ कि आपको जब फ्रंट व्यू को planer करना है तो आप इसे फ्रंट पे ही रखोगे, इसे चिकन हो जाने के बाद आप साइड साइड जो फ्रंट होता है साइड फ्रंट में ले जाओगे। इसीलिए ये बोला है कि क्षैतिज मशीन किसी एक दिशा में ही संभव हो, मतलब एक दिशा के करने के बाद मैं दूसरे दिशा में जा सकता हूँ, ठीक है। आठवां पॉइंट का आता है हम लोग का कि मशीन यातायात ऊंच होता है, मतलब ऊंच होता है, यातायात ऊंच होता है, मतलब बता रहे हैं कि तत्कालिक जो मशीनें हो रही हैं मतलब फ्यूचर तक बनते जा रही हैं, वो यातायात ऊंची होती जा रही हैं, ठीक है, ये हो रहा है। शेपिंग में क्या है, शेपिंग में सिर्फ वही है, यातायात एकदम कम होती है। जो मशीनें होती है शेपिंग की, आपने भी देखा होगा कि जो रंदा मशीन आती है, जितने ही टाइम चलता जा रहा है वो छोटा मशीनें आती जा रही है कि जो हाथ से भी हो जाए, लंबी टाइम ना लगे, फटाक से का हो जाए, ठीक है। हम लोग का लास्ट ये है नौवां कि इसकी चालन यंत्र विन्यास रैंक तथा पिनियन यंत्र विन्यास होता है। मतलब बोलने का मतलब है कि जो planer मशीन होती है उसमें मैकेनिकम और इलेक्ट्रिक दोनों पिनियन व्यवस्था दोनों का प्रोसेस सेम होता है, ठीक है। मैकेनिक का भी और इलेक्ट्रिक का भी दोनों काम होता है। और इसमें क्या होता है, इसमें द्वितीय वापसी यंत्र विन्यास का प्रयोग किया जाता है। द्वितीय वापसी बोले तो इसमें भी दोनों का वापसी किया जाता है। और जो कि मैं जो planer जो कि शेपिंग शेपिंग जो बड़ा मशीन का मैं बात कर रहा था, जो रंदा मशीन होता है शेपिंग मशीन, यही शेपिंग मशीन बड़ा है, आप लोग देख लो इसे, ये शेपिंग मशीन है। जैसे कि मैंने इस पे इस पे कोई पटरा रख दिया, ये हम लोग का ब्लेड है, ये हम लोग का ब्लेड है, यहाँ से ये जाता रहेगा वर्क पीस, जब ये काम होने के बाद में ये हटा लिया जाएगा। आप तो इस पर कैसे चार फीट नहीं कर पाओगे, यहाँ ना ना यहाँ यहाँ कहीं भी नहीं कर सकते, ना यहाँ करोगे ना यहाँ करोगे ना यहाँ, एक ही इसमें लगेगी जॉब, ठीक है। देखिए इधर से भी मैंने साइड फ्रंट से भी लिया हूँ, ये भी देखिए यही है शेपिंग मशीन जो कि पटरा को चिकन करती है, ठीक है। इसे देख लो, ये बड़ा मशीन है, ठीक है। और ये ठीक है। और आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट फिर करूँगा स्टूडेंट, प्यारे स्टूडेंट, इस चैनल पे न्यू स्टूडेंट होंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंडों के साथ। आपको वीडियो ये कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिए। आपका कमेंट फर्स्ट पे रहेगा तो आपको वीडियो में नाम लिया जाएगा और आपको बताया जाएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है।
लाइक ज़रूर करें, आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और आपको मैं वीडियो बनाता हूँ। और कमेंट करने से ये फ़ायदा होगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और मुझे कैसा लगा और ये अगला क्वेश्चन किस पे चाहिए आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं अगला किस क्वेश्चन पे आंसर लाऊं आपको, जो कि आपको नहीं मिल रहा है, मैं लाऊंगा। ठीक है, thank you, thank you dear student. Technical science info पर आपका स्वागत था। Thank you, thank you.